दोस्तों अगर आपने अपने pan card के साथ अभी तक अपने aadhar card को लिंक नहीं किया है एंड दोस्तों अब आप अपने aadhar card को pan card के साथ लिंक करना चाहते हो तो फिर दोस्तों आज की इस वीडियो में बस आप एंड तक बने रहना, because आज के इस वीडियो में लाइव मैं अपने स्मार्टफोन से करके दिखाऊंगा किस तरह से दोस्तों आप अपने pan card को aadhar card के साथ लिंक कर सकते हो। एंड साथ ही साथ दोस्तों एक चीज़ और बताऊंगा कि अगर आपको याद नहीं है कि आपने अपने aadhar card को pan card के साथ लिंक कराया है या फिर नहीं, अगर आपको ये चीज़ याद नहीं है तो इस वीडियो में साथ ही साथ ये भी बताऊंगा किस तरह से दोस्तों आप चेक कर सकते हो कि आपके aadhar card के साथ आपका pan card link है या फिर नहीं। तो दोस्तों आज का ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा यूजफुल होने वाली है, तो वीडियो को स्किप मत करना। तो चले करते वीडियो को फटाक start without wasting a second.
दोस्तों अपने pan card के साथ अपने aadhar card को लिंक करने के लिए आपको करना क्या होगा, सबसे पहले दोस्तों आप अपने गूगल को ओपन कर सकते हो या फिर आप क्रोम ब्राउज़र को भी ओपन कर सकते हो। ओपन करने के बाद सिंपली से यहाँ पे आपको लिखना होगा W W dot income tax dot G O V dot in. जैसे ही आप ये लिखते हो एंड लिख के जैसे ही आप सर्च करते हो दोस्तों, ये आपको इनकम टैक्स के ऑफिशियल वेबसाइट पर रिडायरेक्ट कर देगा। तो यहाँ पे आपको करना क्या है दोस्तों, तो सिंपली से आपको स्क्रॉल करके नीचे जाना है। जैसे ही आप स्क्रॉल करके नीचे जाते हो तो यहाँ पे देख सकते हो क्विक लिंक के जस्ट नीचे आपको देखने को मिल रहा है लिंक आधार। तो सिंपली से दोस्तों आपको लिंक आधार के बटन पे क्लिक करना है एंड जैसे दोस्तों आप अपने लिंक आधार के बटन पे आप क्लिक करोगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस खुल के आ जाएगी, जहाँ की दोस्तों आपको करना क्या होगा, यहाँ पे सबसे पहले आप अपना पैन कार्ड नंबर एंटर कर दो एंड सेकेंड यहाँ पे आपको अपना aadhar card नंबर एंटर करना है एंड उसके बाद जो भी आपके aadhar card पे आपका नाम है सिंपली से वो एंटर कर दो एंड आप अपना रजिस्टर फ़ोन नंबर यहाँ पे एंटर करो। एंटर करने के बाद दोस्तों आपको करना क्या है, यहाँ पे आपको दो सेशन देखने को मिला है। फर्स्ट वाले सेशन में बोल रहा है अगर दोस्तों आपके aadhar card में ओनली ईयर लिखा हुआ है, लाइक अगर आपका ये डेट ऑफ बर्थ है दोस्तों 1990, तो बस 1990 ही अगर आपके aadhar card पे लिखा हुआ है तो सिंपली से आप इस पर टिक कर सकते हो। अगर आपके नॉर्मल लिखा हुआ है, जो भी आपका डेट ऑफ बर्थ है तो वो डेट, डे और ईयर सारा चीज़ लिखा हुआ है तो सिंपली से इसे आप ऐसे ही छोड़ देना एंड सेकेंड वाले बॉक्स पे आप एग्री कर देना। तो सबसे पहले यह सारा डिटेल्स मुझे भरना होगा। तो जैसे ही दोस्तों आप अपने सारे डिटेल्स को भर लेते हो, अपना PAN card number, Aadhaar card number, अपना नाम, अपना नंबर, वो सारे डिटेल्स आपने भर देते हो, तो उसका नेक्स्ट आपको करना क्या होगा, सिंपली से दोस्तों आप नीचे एक बटन दिख रहे हो लिंक आधार, तो सिंपली से आपको लिंक आधार के बटन पे क्लिक करना। जैसे ही आप लिंक आधार के बटन पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे मेरे केस में यहाँ पे लिखा रहा है your PAN is already link to your given Aadhaar. तो मेरे क्या केस में तो दोस्तों मेरा ऑलरेडी से मेरे aadhar card pan card के साथ लिंक है, बट अगर आपके फ़ोन में आपका जो aadhar card है वो pan card के साथ लिंक नहीं है तो जैसे ही आप लिंक आधार बटन क्लिक करोगे तो सिंपली से दोस्तों यहाँ पे आपको सक्सेसफुल लिखा हुआ देखने को मिल जाएगा कि आपका aadhar card के साथ आपका pan कार्ड लिंक हो चुका है। तो मेरे केस में दोस्तों मैंने तो बस ट्राई के लिए आपको बताया था कि मुझे तो पता था कि मेरा ऑलरेडी से aadhar card के साथ pan कार्ड लिंक है।
तो ये हो गया कि किस तरह से आप अप्लाई कर सकते हो या फिर अपने aadhar card को pan card के साथ लिंक कर सकते हो। अब नेक्स्ट चलिए बताते हैं आप किस तरह से चेक कर सकते हो कि आपका aadhar card pan card के साथ लिंक है या फिर नहीं। एक तरीका तो ये भी हो गया कि दोस्तों इस तरीका से भी आप चेक कर सकते हो कि आपका aadhar card आपके pan card के साथ लिंक नहीं है। एक तरीका और है, वो चलिए मैं आपको भी दिखाता हूँ। स्टेटस चेक करने के लिए कि दोस्तों आपका pan card आपके aadhar card के साथ लिंक है या फिर नहीं, ये चेक करने के लिए दोस्तों आपको सिंपली से फिर से W W W dot income tax dot G O V dot in लिख के सिंपली से दोस्तों फिर से आपको इसी वेबसाइट पे आना है। इस वेबसाइट पे आने के बाद नेक्स्ट आपको सिंपली से स्क्रॉल करके नीचे जाना है। एंड जैसे आप स्क्रॉल करके नीचे जाते हो सिंपली से आपको दोस्तों यहाँ पे एक बटन देखने को मिल जाएगा, लिंक आधार स्टेटस। तो सिंपली से आप जैसे इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपके सामने फिर एक इंटरफेस खुल के आ जाएगी। तो यहाँ पे आपको सिंपली से करना क्या है, जो भी आपका दोस्तों pan card नंबर है एंड aadhar card नंबर है, सिंपली से आप यहाँ पे वो दोनों यहाँ पे एंटर कर दो। जैसे ही दोस्तों आप अपने Aadhaar card and pan card number enter कर दो तो सिंपली से यहाँ पे आपको नीचे एक बटन दिख रहा है व्यू लिंक आधार स्टेटस, तो सिंपली से आपको इस पर क्लिक करना। जैसे ही आप क्लिक करो तो यहाँ पे आपको लिखा देखने को मिल जाएगा your PAN is already link to your given Aadhaar. तो सिंपली से दोस्तों इस तरह से आप चेक कर सकते हो कि आपका aadhar card pan card के साथ लिंक है या फिर नहीं।
वेल, तो दोस्तों अगर अभी तक आप वीडियो में बने हुए एंड वीडियो में जो जो स्टेप्स वगैरह मैंने बताया कि किस तरह से दोस्तों आप अपने pan card के साथ aadhar card को लिंक कर सकते हो, तो अगर ये सारे स्टेप को आपने अच्छी तरह से देखा एंड सेम अच्छी तरह से अप्लाई करते हो तो आसानी से दोस्तों घर बैठे आप अपने स्मार्टफोन से आप अपने pan card को aadhar card के साथ लिंक कर सकते हो। एंड साथ ही दोस्तों अगर आपको वीडियो भी पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक कर देना एंड साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर देना, because दोस्तों इस चैनल पे आपको इसी तरह के और भी यूजफुल वीडियोस मिलते रहती है। तो दोस्तों तब तक के लिए जय हिंद, इस तरह के वीडियो के साथ मिलता हूँ नेक्स्ट टाइम।